सब्सक्राइब कीजिए स्टुदेंट पॉइंट एकडेमी चानल को और बेल आइकान को रभाईए स्टुदी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए Hi, dear students welcomes you today we are going to learn lesson number nine standard for evs lesson number nine is air kle檀田ius is a very important factor for us that just like food, water, air is most essential factors. Without water, we can't alive. Without food, we can't alive. And without air, also we can't alive. बिना हवा, बिना पानी और बिना भोजन के. जैसे हम बिना पानी के और बिना भोजन के, बिना खाए और बिना पिये जैसे जिन्दा नहीं रह सकते. बिना सांस लिए, बिना ऑक्सिजन लिए, हम जिन्दा नहीं रह सकते. And this is oxygen is present in air. और यही जो oxygen होता है, जो हमें जिन्दा रखता है, वो air में present होता है. Okay? So students, आई यह स्टार्ट करते हैं, lesson number 9, air. So can you tell, what are the people in the picture doing? यहाँ पर picture में जो लोग है, यह क्या कर रहे हैं? देखो, यह क्या कर रहा? Pumping, okay? यह pressure कर रहा है air को, किसमे? cycle के tear में air pump कर रहा है, हवा भर रहा है. The girls is blowing the balloon. यह balloon फुला रही है. और यह जो है, यह car में, okay? हवा भर रहा है, जैसे cycle में हवा भर रहा, air fill कर रहा है, वैसे ही, car के tear में air fill कर रहा है. Now try this. Take water in a big container. एक बड़ी से bucket में पानी ले लो. Take a small narrow container. Okay? एक छोटा container लो. Hold it upside down on the surface of the water and without tilling it, push it down into the water. अब क्या करो? एक mug ले लो और उसको उल्टा रखो. उल्टा ऐसा रखो कि उसके अंदर पानी नहीं भरना चाहिए. उस उल्टे मक को पानी के अंदर दबाने की कोशिश करो. और बताओ कि क्या वो पानी के अंदर डूबता है? No. Now allow it to lift. Tilt. Tilt. अब उसे क्या करो कि दबाने की कोशिश करो. दबाओगे तो वो अंदर जाएगा नहीं. वो तहरते रहेगा. अब उसे क्या करो हल्का सा tilt करो. Tilt करना मतलब हल्का सा तिड़ा करना. जैसे इस बड़ी भी बकेट में दिखाए. हल्का सा तिड़ा करो. क्या करोंगे? So you will see that the bubbles of air are coming out from the water. पानी में से ये देखो bubbles बहार आ रहे. What do you see? Bubbles rise at once to the top. मतलब नीचे से उपर तक के bubbles बहार आ रहे. So what does this tell us? ये हमें क्या बताता है? Air is lighter than water. हवा जो होती हो पानी से बहारी होती है. So air bubbles rise. इसलिए हवा के जो bubbles है वो बनके मतलब हवा जो है bubbles के फर्म में बहार आती है. To the top as soon as container is tilled. To the top. To the top as soon as container is tilled. It means that there was air even in the container that appeared to be empty. इसका मतलब ये समझे लीजिए कि हमने bucket के उपर एक container रखा उल्टा करके और उसे पानी में डुबाने की कोशिश की और वो डूब नहीं रहा था. हमने जैसा हलका सा उसे तेड़ा किया तो bubbles बहार आ गया और उसके बाद वो डूब गया. इसका मतलब ये समझे कि वो खाली नहीं था कोई भी चीज इस दुनिया में खाली container खाली नहीं होता है उस खाली चीज के अंदर हवा होती है. तो air से वो फूरा फिल था जैसे एक सिंपल सी बात है मैं आपको बोलू कि ये दो ग्लास है इस ग्लास में water है और ये ग्लास में कुछ भी नहीं है. This is a glass A and this is a glass B Now tell me which glass is empty कुन सा glass खाली है Comment box में बताए तो बताए तो कुन सा glass खाली है मैं बताओ कोई भी glass खाली नहीं है इसमें पानी भरा हुआ है और इसमें हवा भरी हुई है तो जो भी चीज खाली होगी उसमें air होती है ध्यान में रखिये So there is air all around us इसलिए हम कहते है कि air सभी तरफ है all around us हमारे चारो और हवा है It is present even in place that appear to be empty चाहे वो जगा तुमें खाली दिख रही हो पर वहाँ पर भी हवा है Then how far how far around us does air spread how far around us does air spread हवा हम से कहा तक फैली हुई या कितने दूर तक फैली हुई कितनी फैली हुई हर जगा हवा फैली हुई है So take a large sheet of any waste paper किसी भी खराब paper का बड़ा तुकडा लीजिए or obtain old newspaper of about one month and tear each of the sheets into four pieces अब क्या करो कि या तो waste paper ले लो या फिर आपके हर में newspaper होगा पूराना एक मेहने पूराना एक दिन एक हपते पूराना ने क्योंकि newspaper कभी भी ज़रत पढ़ जाती है तो one month old newspaper लीजिए एक बड़े newspaper sheet के चार तुकडे कीजिए now place these sheets of paper one at a time in a people on the floor उसके बात करो now place these sheets अब यह जो sheets है पेपर की यह एक जगा रखो one at a time in a pile on the paper मतला वैसे paper का bundle बनाओ वैसे काफी सारे paper एक के उपर एक रख दो as pile grow जैसे यह pile बनेगा observe the difference that can be seen in the layer of paper आप देखोगे की आपको अलग-अलग layer दिखाई देंगी पहला paper, दूसरा paper, तीसरा paper ऐसे as the top of the pile and those near the floor तो एक paper जो होगा वह सबसे उपर होगा और एक जो होगा सबसे नीचे होगा so when all the sheets have been placed observe the difference in upper and lower layer of paper जब पूरी sheets बन जाएगी पूरे pile बन जाएगा तो यह जो उपर वाला paper है और यह जो नीचे वाला paper है उस paper को देखिए what do you see, आपको क्या दिखाई देता है as we place more and more paper on the pile the sheet at the lower level are pressed down by the sheets about them मतलब कि जितने paper हम एक के उपर एक रखते जाएंगे सबसे नीचे वाली जो sheet है वो flat flat होते जाएंगे, चप्ती होते जाएंगे नीचे नीचे दप्ती चले जाएगे so the distance between the paper in the lower part of the pile become less while the paper in the upper part appear to be further apart तो दीरे दीरे वहाँ पे जो है उसके उपर जो pressure बढ़ता चला जाएगा so what does this tell us यह हमें क्या दिखाता है, क्या सिखाता है the nearer a sheet of paper is to the floor the greater is the number of paper above it, it means that lower layer bear more weight than the upper layer, इससे हमें यह पता चलता है कि जो paper सबसे नीचे रहेगा, उस paper के उपर इन सभी paper का weight पड़ता रहेगा, तो इसके उपर सबसे ज़्यादा वजन आ जाएगा, weight आ जाएगा, so compared to that the upper layer bear less weight, तो अब पता चलेगा कि उपर वाला जो paper है और नीचे वाला paper, यह इस पर कुछ भी वजन नहीं पड़ रहा, सबसे ज़्यादा वजन इस पर पड़ रहा होगा, so the atmosphere, अब आते हैं, यह बात आपको air के बारे में नहीं समझा नहीं थी हमें, यह बात समझा नहीं थी atmosphere के लिए, okay, तो आते हैं atmosphere पर, the earth on which we live is around is a shape like ball, जिस पृत्वी पर हम रहते हैं, वो पृत्वी ऐसे ball जैसे दिखाई देती है, there is air all around the earth, और हमारे अर्थ के आसपास सभी जगा air है, okay, हर जगा air है, this covering of air around the earth is called atmosphere, और यह जो air है, यह अर्थ के आसपास है, और air ने मान लीजीए, यह अर्थ है और अर्थ के आसपास यह जो line बना रहे हम, यह air है, इस air ने अर्थ को cover करके रखाया, जैसे मान लीजीए, हमने यहाँ पर अर्थ बनाया, यह हमारी अर्थ है, इस अर्थ के आसपास air है ऐसी ओके ऐसी ऐसी अलग-अलग है काफी सारी airs के टाइप है यहाँ पर उस atmosphere में ओके अर्थ के आसपास यह जो dark blue कर रहे हम यह अर्थ है और यह अर्थ के आसपास जो लाइनिंग बनी है यह air है तो ऐसी काफी सारी airs हमारे अर्थ के आसपास ऐसा atmosphere As we go further from the earth, जैसे जैसे हम earth से farther मतलब दूर जाएंगे, उपर जाएंगे, farther मतलब दूर, जैसे हम earth से दूर जाएंगे, अब earth से दूर मतलब कहा जाएंगे, उपर, ओके, lift up जब होंगे, the layers of earth become thinner, तो earth की, जो air की जो layer होंगी, वो thinner थिरन होती चली आएगी, हम अभी सबसे नीच अर्थ पे है, तो हम जब earth पे है, तो हमारे पर, अर्थ की जादा pressure है, क्योंकि, जो air है, वो बहुत उपर तक है, समझ लीजी, यहां तक है, तो हम यहां पर है, तो यह air का दबाओ, इतनी पूरी air का दबाओ, हम पर यहां पर पढ़ रहा है, जो अगर हम यहां पर खड़े है, फिर से एक बार बताओ, मान लीजे, look at this, this is a earth, ओके, यह earth है, आप हवा को ऐसा मत समझीए, हवा काफी भारी होती है, हलकी नहीं होती, क्योंकि, जब बहुत सारी चीज, जैसे हम देखेंगे, कि, जैसे आपने रूई देखा हुगा, कापास cotton, cotton बहुत हलका होता है, पर cotton को अगर हमने बोरे में भर दिया, तो आप उठा नहीं पाएंगे, क्योंकि बहुत भारी हो जाएंगे, क्योंकि quantity हो जाएंगी ज्यादा, यहाँ पर देखो, मान लीजे, if you stand here, आप यहाँ पर खड़े, तो air का जो pressure है, जो earth के आसपास है, और यह air का जो pressure इतना नहीं है, यह काफी उची आई तक है, काफी दूर तक है, अब इतना पूरा air का pressure यह आपके उपर पड़ रहा है, तो जैसे जैसे आप उपर जाएंगे, अर्थ का pressure कम कम होता चला जाएगा, मतलब भारी पना कम होता है, आपको हलका हलका लगीगा, that is why the layer of air closest to the earth are very close to each other, तो इसलिए जो earth, जो air, हमारे earth के पासे, जैसे यह पूरी air है, अलग-अलग line जो air की दिखरी है, तो जो air हमारे earth के सबसे करीब है, वो air बहुत ज़्यादा closest होती है, इसलिए हर जगा वो भरी होई होती है, while the ones at higher level are not so close, the air at greater heights are rare, तो जैसे जैसे हम उपर जाते जाएंगे, हवा जो होंगी, वो rare होंगी, मतलब कम-कम होती चली जाएगी, उपर हमें फिर air pressure नहीं मिलेगा, यह बात आपको समझ में आगी, यह होती atmospheric air, उसके बाद देखें, try this, take a slightly deep dish like saucer, एक saucer ले ले लीजिए, अब इस candle को यहाँ पर देखिए, खड़ा कर दीजिए, और फिर उस dish में water डाल दीजिए, आप पानी देख रहे हैं, अब candle को हमें जलाना है, candle को क्या करना है, हमें जला देना है, now place the glass tumbler over the candle, अब क्या करेंगे, एक steel glass लेंगे, आप देख रहे हैं, आपने क्या किया, पहल बहुत ही simple experiment है, उल्टा कर देंगे, और इस glass को dish पर उल्टा करके रख देंगे, जैसे ही आप देखेंगे, तो यहाँ पर जो candle है, यह कुछ देर तक जलेगी, दो चार सेकंड तक जलेगी, और उसके बाद यह बूद चाहेगी, यह जब तक के जलते रहेगी, जब तक यह करेगी, यहाँ water, जो dish में जो water है, उसे glass में ले लेगी, अब आप देखेंगे, कि glass उल्टा रखा है, पर dish में से water कम हो गया, पर यह जो water है, यह glass के अंदर आ जाएगा, अपने आप अंदर आ जाएगा, अब यह हुआ कैसे यह जादू, यह जादू नहीं है, जो flame है, बीना oxygen के, जैसे बीना oxygen के हम जिन्दा नहीं रह सकते, वैसे बीना oxygen के आग नहीं जल सकती, तो इस आग को जलने के लिए oxygen की जरूत थी, जब तक यह खुली थी, उसे काफी सारा oxygen मिल रहा था, चारो तरप से, इसलिए एक flame जल रही थी, candle जल रही थी, अब जब इसके उप तो इस glass में जितना oxygen भरा हुआ था, उतना water इसके अंदर आ जाएगा, क्योंकि वो जगा खाली हो गई न, तो ध्यान में रखे, इस दुनिया में कोई भी चीज खाली नहीं होती, जो खाली होती उसके vacuum कहते है, और जो vacuum होता है, वो खाली मतलब vacuum के बारे में मैं आपको जहां पर भी air present है, हमार अर्थ की अगर बात करें, तो कोई भी चीज खाली नहीं रह सकती, बिल्कुल खाली नहीं रह सकती, अगर करना है तो vacuum create करके बनाया जा सकता है, पर खाली नहीं रह, अब ये बिल्कुल भी glass खाली नहीं रहा, क्योंकि मान लिजिए इसमें इतना oxygen तो इस oxygen को candle ने use कर लिया, किसके लिए जलने के लिए, जलने के लिए, और जैसे जैसे oxygen use होता गया, ये वो oxygen जलता गया, जैसे जैसे oxygen जलता गया, वो glass में से oxygen खाली होता गया, जैसे जैसे oxygen खाली होता गया, उस खाली glass में पानी भरता गया, और जब पूरा oxygen खतम हो गया, candle बूझ गई ओके और इतना water आपको glass में दिखाई देगा it's a very important experiment आप करके देखिए जब आप खुद से करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ बहुत चोटा सा experiment है अपने parents के साथ मिलकर कीजिए अगर आपके पास काच की glass नहीं है तो steel की glass भी चलेगी क्योंकि आपको समझ में आ जाएगा कि डीश में से पानी कम होता हुआ दिखाई देगा okay please it's my request please do it इसे करके देखिए please इसे करके देखिए now what do you see okay यह तो हमने पता कर लिए कि यहां पर क्या होने वाला है and why does this happen यह भी हमने पता कर लिया यह भी हमने बता है कि यह क्यों ऐसा होगा है न चो इस इस constitute of air that help burning is called oxygen gas तो air के अंदर जो चीज थी okay जिसने candle को कुछ देर तक चलने में मदद की वो थी oxygen gas जिसकी हमें भी जरुरत पड़ती है सांस लेने में okay so the earth atmosphere is made up of air हमारा जो earth का atmosphere है वो हवा से भरा हुआ है okay पूरी हवा से भरा हुआ है the circle in this picture shows all there in atmosphere यह जो circle दिखाई दे रहा है यह पूरा atmosphere के लिए if we divided the circle into five equal parts अगर हम circle को one two three four five equal parts में अगर divide कर दे then the oxygen in air will be equal to one of the four तो जब oxygen होंगी वो चार पार्ट में से चार पार्ट के बराबर यहां पर जैसे एक पार्ट यहां पर दिखाई देंगा मतलब यह five equal parts में एक पार्ट ही oxygen है इसका मतलब air में अर्थ में काफी सारी हवा है काफी सारी air है पर अगर air में और बहुत सारे gases mix है अब इसमें अकर स्रेफ हम oxygen की बात करें तो इतना ही part oxygen का हमारे air में है apart from oxygen there are other gases in atmosphere oxygen के अलावा atmosphere में और भी gases है carbon dioxide nitrogen ऐसी बहुत सारी अलग-अलग gases है which could be which which could those be वह कौन-कौन सी हो सकती है आप याद कर जिए CO2 carbon dioxide gas और nitrogen gas okay so the oxygen in the air is used both for breathing as well as sorry burning as well as respiration तो जो oxygen है हवा में यह दो चीजों के लिए यह उस होता है जलने के लिए जैसे candle अगर candle को अगर oxygen नहीं मिलेगा तो जलेगी नहीं तो जलने के लिए oxygen का use होता है respiration मतलब हम जो सांस लेते हैं स्वशन करते हैं respiration होना मतलब श्वास लेना श्वास ऐसा श्वास ओके सांस लेना oxygen inhale करना जैसे respiration which are the other use of air you know about आपको पता है हवा के और दूसरे uses क्या है you have learned that the gas that fees out by soda water in carbon dioxide these gas is present in a small quantity in air too you have also learned that तो देखो कि जैसे आपने sprite thumbs up को pepsi soda bottle को कभी open किया होगा तो जब हम उसे open करते तो वहां से bubbles निकलते और अगर हम उसे shake करके open करे तो फूरा ऐसे उड़ जाता है उपर तो उसमें क्या है उसमें है carbon dioxide gas यही carbon dioxide gas हमारे हवा में भी थोड़े से मातरा में होती है तो oxygen हो गई दूसरा नाम हमने पढ़ा carbon dioxide gas याद रखिए students यहां से आप science की और और आगे बढ़ रहे हैं यहां से science में थोड़ा सा changes होने वाला है यहां से आप element के नाम पढ़ना शुरू करेंगे अब आपने दो element के नाम पढ़ लिए एक है oxygen दूसरा है carbon dioxide ओके तो oxygen को short form में O कहते हैं और carbon dioxide को short form में CO2 कहते हैं ओके carbon 2 oxygen carbon di मतलब 2 oxide मतलब oxygen carbon के साथ 2 oxygen that is carbon dioxide एक carbon 2 oxygen carbon dioxide अब आपने दो element के नाम पढ़ लिए एक oxygen और एक carbon okay carbon dioxide so these gas is present in small quantity in air too you have learned that plant make their food using air and water in the presence of sunlight अब आपको पता है सूरज की धूप से प्लांट धूप को लेता है और जमीन से पानी लेता है nutrition लेता है और हवा से और हवा में से हवा को लेता है तो यहाँ पर ध्यान में एक बात रखना है आपको जिस तरह से air में present oxygen का हम यूज करते है स्वास लेने के लिए respiration करने के लिए उसी तरह air में present carbon dioxide का यूज करते है plant कोन करता है हम carbon dioxide का यूज नहीं करते हम oxygen लेते हैं और oxygen हमारे अंदर जाता है उसका use हो जाता है लंगस में जाकि वो जल जाता है बर्न हो जाता है और उसके बाद जो हम बाहार छोडते हैं जो हवा हम बाहार छोडते हैं वो carbon dioxide होता है यह carbon dioxide gas का use कोन करता है plant इस carbon dioxide को अपन carbon dioxide सूरज की धूप जमीन से मिट्टी और nutrition मिलाकर वो अपना खाना बनाते हैं पेड़ अपना खाना अपने पत्तियों में बनाते हैं और फिर जब वो पत्ती पीली हो जाती सूख जाती तो उसका खाना खतम जाता और पेड़ उस पत्तियों को नीचे गिरा देता है यह उनकी dioxide from air जब प्लांट अपना खाना बनाते तो वह हवा से carbon dioxide लेते हैं दो gas के बारे में हमने पढ़ लिए you have seen that when you place ice on glass and become very cold droplet of water settle on its outside it means that water too is present in air in the form of gas हमने इसका experiment आपको बताया भी था third standard में जब हमने पढ़ाया था आप एक काम कीजिए एक glass लीजिए okay ये glass हमने ले लिया अब आपको क्या करना है इसमें cold water या फिर ice डाल दीजिए okay यह हमने cold water यहाँ डाल दिया after a second आप कुछ दिर बाद दिखोंगे कि glass के आसपास आपका पानी की ब water के साथ अब आप एक normal water लीजिए एक glass लीजिए उसमे normal पानी साधा पानी डाजी इसमें thंडा पानी नहीं रहेगा इसमें आपको कुछ भी नहीं दिखेगा यह fresh रहेगा अब यहाँ पर जो droplets जमा हूँ जो पानी की बूंदे जमा हुई है अब यह क्या ठंडा पानी glass के अंदर से बाहर आता है क्या ऐसा तो नहीं है glass to still की हो तो बाहर भी नहीं आ सकता फिर इसके आसपास यह पानी की बूंदे जमी कहां से तो जो air होती है उस air में vapor होती है वेपर क्या होती है जब पानी को गर्म करते है तो पानी gas में बदल जाता है जिसे हम vapor कहते है वो vapor जैस एर में oxygen present होता है जैसे air में carbon dioxide present होता है वैसे ही air में water की gas मतलब water vapor present होती है जैसी ही water vapor जैसे आपको पता है गर्मी में पानी भाप बनकर ऊपर जाता है फिर बादल बन जाता है फिर जब बादल ठंडे हो जाते हैं उसके बाद पानी बनता है और वो बरसता है वैसे ही यह जो glass होता है glass बहुत थंडा है तो इसके आसपास गरम पानी की भाफ है water water vapor है यह water vapor जैसे इस glass से तकराती है उसके contact में आती तो वो तुरन थंडी हो जाती है जैसे यह थंडी हो जाती है यह हो जाती condensed एक नया वर्ड याद रखिए condensed, क्या हो जाती, condensed, condensed होना मतलब वो ग्यास से पानी में बदल जाती है, वह condensed हो जाती है, और वो ग्यास से water droplets में बदल जाती है, okay, इसका मतलब क्या है, कि air में water vapor भी present है, however, the largest part of air is made up of steel, another kind of gas, these called nitrogen, और इसके साथ साथ, हमने water vapor भी देख लिया, okay, हमने क्या देखा, oxygen, carbon dioxide, vapor और अब हम चौथी ग्यास देख रहे हैं, nitrogen, तो हवा में इसके अलावा nitrogen ग्यास भी भरी होती है, अब आप देखेंगे, कि air में nitrogen gas ये सबसे ज़्यादा है, ये जो आप circle देख रहे हैं, ये circle आपको बता रहा है, कि ये मान लीजिए, ये पूरी earth है, तो ये जो orange वाला portion है, बस इतनी ही oxygen है, इसके बाद ये yellow वाले portion में carbon dioxide भी आएगा, और पानी की बुंदे भी आएंगी, और बच्चे का हुआ जो ये blue color का area देख रहे हैं आप, ये पूरा nitrogen है, मतलब सबसे ज़्यादा nitrogen है, Thus, there are several gases present in air, in words, as air is a mixture of several gases, और अगर हम देखे, तो हवा क्या है, हवा है, बहुत सारी अलग-अलग gases का mixture, अलग-अलग gases का, जो मिश्रन है, उसे हम कहते air, मतलब air में बहुत सारी gas mix है, Now, if we draw a circle to represent air, अगर हम air को represent करने के लिए अगर एक circle बनाते हैं, तो the quantity of each gas in the mixture will be shown alongside, तो यह आप देख सकते हैं, यह पूरा nitrogen होगा, यह oxygen होगा, और यह yellow वाला other gas, इस other gas में carbon dioxide भी आ गया, और दूसरी water droplets और दूसरी gases भी आ गई, Now, do you know, आप जानते हैं, the burning that take place in factories, vehicle, stores in kitchen, etc, give out smoke, आपके घर में खाना बनता है, लकडिया जलाते हैं, store जलाते हैं, ग्यास से धुआ नहीं निकलता, बाकी जो चीजें उनसे धुआ निकलता है, जो factories होती है, factory से smoke बाहर निकलता है, गाडियों से smoke बाहर निकलता है, आप देख रहे हैं, आपर, okay, look at here, okay, this is the factory, the smoke out from the factory, factory में से smoke बाहर आ रहा है, auto car चल रही है, इसमें से भी धुआ बाहर आ रहा है, खाना पकरा, इसमें से भी धुआ बाहर आ रहा है, smoke बाहर आ रहा है, so, अब देखें आगे, क्या बताता है, हमें, this smoke to mix with air around us, और ये जो धुआ है, ये भी हवा के साथ mix हो जाता है, तो इतनी सारी चीज़े हवा के साथ mix हो जाती है, so, students, ये था हमारा lesson air, और आई ये देखते हैं, इस lesson में हमने क्या पढ़ा एक बार शौथ में, air is present all around us, even in place that appear to be empty, हवा हर जगा present है, ठीक है, भले आपको वो चीज़ खाली दिख रही होगी, वो जगा खाली दिख रही होगी, पर वो खाली नहीं होती है, उसके अंदर हवा भरी होई होती है, there is a covering of air all around the earth, यहाँ पर हमारे air के आसपास, अर्थ, हमारे अर्थ के आसपास, air का घीरा बना हुआ है, air से हमारी earth ढकी हुई है, पूरे air हमारे अर्थ के आसपास है, और उसी air को हम कहते है, atmosphere, ओके, आप बुलेंगे, atmosphere का मतलब क्या होता है, तो मतलब नहीं, atmosphere यह एक नाम है, जो हमारे air के आसपास बना हुआ है, उससे atmosphere कहते हैं, ध्यान में रखी है इस नाम को, मैंने कहा था, आप धीरे धीरे science की और आगे बढ़ते जा रहें, तो आप नहीं नहीं चीज़े सिखते जा रहें, आपके लिए नए word आये हैं, एक atmosphere आया है, oxygen आया है, nitrogen आया है, carbon dioxide आया है, water vapor आयी है, तो the layer of air in the atmosphere close to the earth are placed closer to each other, while upper layer are rare, तो जो air अर्थ के पास में है, मतलब नीचे है, जमीन के उपर उपर जो हवा है, पास पास में, वो बहुत ज़्यादा दभी हुई है, प्रेश है कि उसके उपर काफी सारी air है, तो उसके उपर काफी सारी air है, यह दभी हुई है, तो इसलिए यह dense है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा है, जैसी जैसे उपर जाएंगे, हवा कम कम होती चलिएगी, air is a mixture of several gases, air बहुत सारी gases का mixture है, जैसे oxygen है, air में nitrogen है, air में carbon dioxide है, air में water vapor है, और यह main constitute है, सब air के, तो याद रखिए, यह listen आपने पढ़ा है, air के बारे में, और air के बारे में, इतनी सारी चीज़े आपने पढ़ी है, practice करिए, reading करिए इस listen की, so, आईए देखिया, always remember, fuel like coal, जैसे fuel, fuel मतलब जिसको हम जलाते हैं, हम किसको जलाते हैं, लकड़ी जलाते हैं, खाना पकाने के लिए, हम diesel, petrol का use करते हैं, हम kerosene का use करते हैं, हम gas का use करते हैं, खाना पकाने के लिए, तो जितनी भी चीज़े हम जला रहे हैं, चाहें आप गाड़ी चलाने के लिए या खाना पकाने के लिए उसे हम फ्यूल कहते हैं क्या कहते हैं फ्यूल तो पेट्रोल डीजल इसमें से धुवा निकलता है वाइल बर्निंग विच मिक्स विद दे एर और ये सब हवा के साथ मिक्स हो जाता है दस कैन कॉसे इल हेल जिसक ये हमारे लंग्स को डाइमेज करता है जैसे कहते हैं वो आप टीवी पे दिखाता है कि बीडी सिगरेट पीने से लंग्स के कैंसर होते है पिचर शुरू होने से पहले दिखाता है कि बीडी सिगरेट छोड़िये मत पीजिये आपको पता है जो हम ट्राफिक में रहते हैं ह में हम जब trafficking में घुशते हैं तो हम ना चाहते हुए भी smoke को अपने अंधर लेते हैं तो smoke कोई भी हो आगर वो हमारे अंदर गया हमारे lungs तक गया तो lungs में बैठ जाएगा और lungs में टार बनाएगा फिर इस से किसी भी प्रकार की बीमारी हो सकती है अगर ये बहुत जादा amount में हमारे अंदर जा रहा है तो lungs का cancer हो जाएगा ओके so students healthy रहिए साफ है और हमेशा अच्छी आज़ते ही सीखिए ओके so ये lesson यहाँ पर ही अगर आपको ये वीडियो ये lesson अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजी अगर नहीं किया है तो और अपने फ्रेंड्स को भी इस चैनल के बारे में जरूर बताईए क्योंकि वो भी चाहते हैं अच्छी study करना और अगर आपको लगता है कि मेरा चैनल अच्छा है और आपको काफी सारी help मिर रही इससे तो प्लीज आप मेरी आप जैसे मैं आपकी help कर रहा हूँ ये आपकी help है कि मैं आपको बढ़ा रहा हूँ आप मेरी help कीजिए आप अपने काफी सारे दोस्तों तक मेरे चानल को पोचाईए बस इतनी सी मुझे help आपसे चाहिए so students अगर वीडियो अच्छा गया तो वीडियो को लाइक कीजिए चानल को subscribe जरू कर दीजिए और अब आते हैं हमारे question answer session में थोड़े सही question answer है जादा नहीं है देखिए यह एक part है take this snapshot okay यह snapshot ले लीजिए भई फटाफट now I am turning the page अब इसका snapshot ले लीजिए okay इमके यह filling the blanks with answer यहाँ पर लिखे हुए and now write these answers okay in your notebook and the link is given in the description whatsapp group की 4th standard के whatsapp group की link description में दी हुई है उस link पर जाईए tap कीजिए group में joined हो जाईए और उस link को उस link उस group में आप अपने homework को send कीजिए I will check your homework okay हमें पता तो चले कि कितने students सही तरह से homework करके हम तक भेज रहे तो वीडियो को like कर दिए जाने को subscribe कर दिए की मिलेंगे अगले वीडियो में लेशन नमबर 10 के साथ तिल देन बाबाय students कि अगले से वाले से वीडियो में लेगे सकती है कि बाईकार Chapter 10 के से यजिए रहाईकार सी दोटे से आप कर दो उसक्तावर्चवर्ण कि अगले से तकितना है कि लाईकार स्टिप्ण